So hi guys, कैसे हो यार आप लोग। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं ग्रेडियंट बूस्टिंग के बारे में। Gradient boosting one of the most used and most famous boosting algorithm है, जो कि हम day to day machine learning problems में एंड इनफैक्ट जब हम सीख रहे होते हैं तो उस वक्त भी इसका काफ़ी यूज़ करते हैं। तो इसके लिए आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए बूस्टिंग के बारे में, जो कि आई होप आप लोग पढ़ के आए होंगे। But still if I have to repeat boosting की वो एक लाइन में होती क्या है, तो boosting is nothing but it provides power to our machine learning model, जिससे कि वो अपनी एक्यूरेसी को और भी ज़्यादा बढ़ा सके, right. So without wasting any time let's get right into gradient boosting. तो जो ग्रेडियंट बूस्टिंग है हमारा, ग्रेडियंट बूस्टिंग करता क्या एक्चुअली? ग्रेडियंट बूस्टिंग सबसे पहले हमारे एक डाटा को, जो हमने डाटा सेट बना रखा है, उस डाटा को लेता है। ग्रेडियंट बूस्टिंग में हो तो यार अगर हमें समझना है ग्रेडियंट बूस्टिंग को, तो उसके लिए हमें सपोज करना होगा कि हमारे पास है एक डेटा सेट, जो डेटा सेट मैंने आपके लिए बना के भी रखा हुआ है। Let me just go and copy this data set, और कॉपी करके मैं लेकर आता हूँ इसको अपने मेन कैनवस पर, राइट। तो इस डेटा सेट में हो क्या रहा है, पहले थोड़ी उसकी बात कर लेते हैं। इस डेटा सेट में हम लोगों ने यहाँ पे मार्क करे हुए हैं बच्चों के, यानी स्टूडेंट के अटेंडेंस। अटेंडेंस की स्पेलिंग ही गलत कर दी, बहुत ही बढ़िया। इस डेटा सेट में हम लोगों ने मार्क करे हुए हैं लोगों के क्या attendance, A double T E N attendance. और हम लोग कर क्या रहे हैं, हम देख रहे हैं कि यार डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के अटेंडेंस के बेसिस पे उस स्टूडेंट के मार्क्स हैं कितने। तो ये हमारे पास कोई सैम्पल डेटा दिया हुआ है और अब हमें कुछ नहीं करना, हमें इस सैम्पल डेटा को यूज़ करते हुए अपने मॉडल को ट्रेन करना है, राइट। तो होता क्या है, अगर हम सिंपल अपने इस डेटा को यूज़ करके मॉडल को ट्रेन करें तो हो सकता है कि इस पर्टिकुलर डेटा के लिए हमारा मॉडल कोई हमें वैल्यू प्रोवाइड करे, and it is not necessary कि वो वैल्यू बहुत ही क्लोज हो, हो सकता है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा आ रहा हो एरर, राइट। तो यही हमारे पास होता है। हमारे पास सबसे पहले एक बेस डेटा जो कि यहाँ पर है, हमने इसको दिया अपना ट्रेनिंग। ट्रेनिंग को लेट से हम मान लेते हैं अभी आ, कोई भी एक वैल्यू दिया हमने, लेट से अगर मैं इसको कहता हूँ एक्स टी अभी के लिए, ठीक है। तो मैंने इसको दिया अपने एक ट्रेनिंग डेटा एक्स टी। वो ट्रेनिंग डेटा लेने के बाद ये ट्रेनिंग डेटा इसने भेजा मॉडल में, सेम ऐसे ही एक्स टी के हिसाब से। ये हमारा ओरिजिनल डेटा है बाय द वे, ध्यान रखो, ये हमारा ओरिजिनल डेटा है जिसको लेके हम काम करने स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। ये हमने दिया इसको अपना लाइक ओरिजिनल डेटा पास करा हमने मॉडल को, ये डेटा जाता है मॉडल के पास, मॉडल इसको करता है अच्छे से लर्न, मतलब ट्रेन होता है मॉडल इसके ऊपर, एंड देन उसके बाद ये हमको देता है कुछ result on our testing data. And जब हम उस रिजल्ट को देखते हैं तो हमें मिलता है कि यार अगर इस स्टूडेंट की बात हो रही है जो कि एक्सटी स्टूडेंट है, इस स्टूडेंट के लिए हमें मिलता है वैल्यू कुछ 85। लेट सपोज हमें 85 वैल्यू दी इसने, दैट मीन्स जो हमारा एक्चुअल लेबल वैल्यू है दैट इज 90 और जो मॉडल ने प्रोवाइड किया दैट इज 85। तो इन दोनों के बीच में एरर कितना हुआ, एरर हो गया हमारा 90 माइनस 85 दैट इज 5 का, राइट। अब भाई ठीक है यार, एरर तो हमें मिल गया 5 का, बट हमें इस एरर का करना क्या है, like why are we calculating this. Remember gradient boosting में हम ट्राई करते हैं कि हमारी एक्यूरेसी हो ज़्यादा से ज़्यादा और हमारे एरर्स हो कम से कम। ये चीज़ हम कोशिश कर रहे हैं लगातार लगातार अपने मॉडल को बार बार ट्रेन करके। बट द कैच इज यहाँ पे हम सेम लेबल्स को यूज़ नहीं कर रहे, उन लेबल्स की जगह अब हम लोग यूज़ करेंगे इन एरर्स को, राइट। जो भी हमारे पास ये एरर फंक्शन से जो भी चीज़ आई हो या फिर ये एरर, ये भी एक तरीके का फंक्शन ही है, राइट। इसकी जगह हम और भी एरर्स यूज़ करते हैं। लेट्स से अगर हमें लॉगरिथमिक एरर यूज़ करना है या फिर कोई और R M S E error use करना है तो हम वो भी यूज़ कर सकते हैं। For the sake of simplicity and understanding the topic हम यहाँ पे डिफरेंस यूज़ कर रहे हैं इस वैल्यू का और जो प्रिडिक्टेड वैल्यू है, ये, ये वाई एक्चुअल है और ये है वाई प्रिडिक्टेड। ये जो प्रिडिक्टेड वैल्यू आई है और जो एक्चुअल आई है इसके बीच का डिफरेंस हम यूज़ कर रहे हैं। नाउ अगर मुझे ये चीज़ अपने डेटा पे शो करना हो कि एक्चुअली हो क्या रहा है यहाँ पर, तो ये मैं कैसे दिखा सकता हूँ? मैं इसको इस तरीके से दिखा सकता हूँ कि मेरे डेटा सेट में मैंने एक और कॉलम ऐड कर दिया है जो कि एज अ लेबल की तरह ही काम करेगा, which is R one. R one जो है हमारा वो है रेसिडुअल एरर। अब हम इस रेसिडुअल एरर में डालेंगे क्या, जैसे हमने यहाँ पे देखा तो 90 और हमारे पास वैल्यू क्या आई थी, प्रेडिक्टेड वैल्यू 85, तो यहाँ पे हमारा वैल्यू हो जाएगा 5, विच इज आवर एरर। और अब हम इस वाले कॉलम को, ये जहाँ पे एरर है इस वाले कॉलम को यूज करेंगे अपने नेक्स्ट डेटा से, डेटा उसमें, लाइक अपने नेक्स्ट ट्रेनिंग डेटा में इसको यूज करेंगे। तो यहाँ पर होगा क्या, हमारे पास वापस एक्स टी गया, लेट से एक्स टी डेटा ट्रेन होने के लिए गया, और यहाँ पे जो लेबल है इंस्टेड ऑफ जो हमारे पास ओरिजिनल लेबल थे, यहाँ पे हमारा गया रेसिडुअल फंक्शन से, या फिर जो हमारा एरर आया है हमने रेसिडुअल एरर यूज किया है यहाँ पर, राइट, रेसिडुअल एरर। अब हम प्रेडिक्ट करना चाह रहे हैं रेसिडुअल एरर के लिए, लाइक हमने अपने डेटा को अब ट्रेन करा, मॉडल को प्रोवाइड किया, हम ट्रेन कर रहे हैं रेसिडुअल एरर के लिए। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ जिससे कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए। यहाँ पे हम जो ओरिजिनल वैल्यू थी वो नहीं डाले, यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं रेसिडुअल एरर्स को, राइट। तो यहाँ पे हमने एरर के लिए इसको ट्रेन करा। अब हमारे मॉडल ने फिर से कुछ काम करा, मॉडल ने टाइम लगाया अपना जो भी कर रहा है इसने काम करा, और काम करने के बाद इसने वैल्यू दी मुझे 3.2, लेट्स से इसने 3.2 वैल्यू मुझे प्रोवाइड करी। अब हमने यहाँ पे लेबल क्या प्रोवाइड किया था, लाइक हम क्या प्रिडिक्ट करना चाह रहे हैं, हम ये चाह रहे थे हमारा जो डेटा है वो क्लोज टू 5 प्रिडिक्ट करे, राइट। क्योंकि हमने इसमें बताया कि अगर ये सारा डेटा हम प्रोवाइड कर रहे हैं अपने मॉडल को तो मुझे मिलना चाहिए इसके लिए 5, प्रिडिक्शन क्या होनी चाहिए 5, राइट, बट मतलब 5 होनी चाहिए, बट हम लोग यहाँ पे कर क्या रहे हैं, हम लोग हमें यहाँ पे मिला, हमारे मॉडल ने दिया 3.2, राइट। तो अब होगा क्या, जो हमारा मॉडल है उसने 3.2 दिया। अब सी जो हमने अपने पहले वाले के साथ करा था, यानी जो हमारे मॉडल ने पहले हमें प्रोवाइड किया था 85, फिर हमने क्या करा था उसमें एरर कैलकुलेट करा था, रेसिडुअल एरर, और हमने उस रेसिडुअल एरर को वापस से भेजा था अपने मॉडल के पास। सेम चीज़ यहाँ पर होगा। अब हो क्या रहा है, 3.2 आया, राइट, 3.2 गया इसके पास, इनफैक्ट सॉरी 3.2 नहीं, 3.2 5 माइनस 3.2 विच इज व्हाट 1.8, 1.8 गया इस बार हमारे इसके पास डेटा में 1.8 गया। किसके लिए 1.8 प्रिडिक्ट होगा? एक्स टी डेटा के लिए, जो कि हम सैंपल डेटा मान के चल रहा है अपना। और मॉडल ने फिर ये मॉडल को गया और मॉडल ने फिर से हमारे टेस्टिंग में कुछ डेटा दिया है जो कि होगा लेट्स से 1.6। नाउ अब हमें करना क्या है, ग्रेडियंट बूस्टिंग करता क्या है? रिमेंबर, अगर मैं ग्रेडियंट बूस्टिंग नहीं करता, बार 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 ऐसे नहीं कर रहा होता अपने एरर्स को लेके प्रेडिक्ट, तो मुझे सिंपल जो मेरा पहला वाला है ट्रेनिंग, पहला जो हमने मॉडल को ट्रेन करा हमें उससे डेटा मिलता जो कि था हमारा 85, राइट। बट अब क्योंकि हमने अपने आ, हमने ग्रेडियंट बूस्टिंग यूज़ करी है अपने डेटा पे, तो अब ये हमें क्या प्रोवाइड कर रहा है 85 प्लस, अच्छा बाय द वे 85 क्या है जो हमने प्रिडिक्ट करी थी पहली बारी में, राइट, 85 प्लस 85 के बाद अब क्या हमारे पास नेक्स्ट प्रिडिक्शन थी हमारी वाई प्रिडिक्शन 2, जो कि थी हमारी एरर वाली, जिसका लेबल था 5 और प्रिडिक्शन आई थी 3.2, राइट। इसके बाद अब हम ऐड करेंगे इसमें वाई थ्री, जो थर्ड टाइम जब हमने थर्ड टाइम मॉडल अपना रन करा तो हमारे पास, या फिर ये कह सकते हैं कि थर्ड टाइम जब हमारे ट्री ने काम किया तो हमारे पास वैल्यू आती है 1.6, ठीक है। तो अब हो क्या रहा है यहाँ पर, रिमेंबर हमारे एक्स टी डेटा के लिए जो हमारा ओरिजिनल ओरिजिनल लेबल वैल्यू थी वो थी 90, ठीक है। अगर हमने अपने मॉडल को सिर्फ एक बार रन किया होता तो हमारे पास आता 85, बट हमारा एम था कि हम अपने एरर को करें कम से कम और हमारी एक्यूरेसी को बढ़ाएँ ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसमें हुआ क्या, हमने ग्रेडियंट बूस्टिंग अप्लाई करी। ग्रेडियंट बूस्टिंग में क्या हुआ, हमारे एरर्स को उसने बार बार अपने मॉडल में लिया एज अ प्रिडिक्टिंग वैल्यू, या फिर ये कह सकते हैं as a label, and then उस लेबल के बेस पे या फिर उस लेबल के बेस पे उसने ट्रेनिंग करी एंड देन टेस्टिंग डेटा में उसने कुछ प्रिडिक्ट करके दिया हमें, राइट। तो यहाँ पे यही हो रहा है। एक्स टी, एक्स टी वापस से अगर मैं इसके ऊपर आऊँगा तो अब हमारा हो क्या रहा है, लाइक ग्रेडियंट बूस्टिंग ने हमें क्या फ़ायदा दिया, हमारा विदाउट ग्रेडियंट बूस्टिंग वैल्यू आती है 85 एंड आफ्टर ग्रेडियंट बूस्टिंग हमारे पास वैल्यू आएगी एक्स टी के लिए 85 प्लस, जो मैंने यहाँ पे लिखा 85 plus 3.2 plus 1.6, that is that is nothing but what, that is nothing but 89.
Now look at this, पहले हमारे पास वैल्यू था 85, ग्रेडियंट बूस्टिंग लगाने के बाद हमारी वैल्यू होगी 89.8। यही है जादू ग्रेडियंट बूस्टिंग का, and that is why we use gradient boosting. So at this point of time हम लोग को आइडिया हो गया है कि ग्रेडियंट बूस्टिंग हमारे लिए करता क्या है, ये काम कैसे करता है और ये हमारी मदद कैसे करता है हमारे मॉडल के थ्रू एरर्स कम करके एंड हमारी एक्यूरेसी बढ़ाकर। बट जब तक हम कोड नहीं करेंगे हम इसके बारे में और कैसे पता चलेगा। तो to know more about gradient boosting let's get dive into the coding part of it. तो हम अपने ओल्ड फ्रेंड के पास चलते हैं जिसका नाम है कोलैब नोटबुक, और यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना ग्रेडियंट बूस्टिंग का इम्प्लीमेंटेशन फ्रॉम स्क्रैच, जो कि हम अभी के लिए छोटा रख रहे हैं छोटे डेटा सेट के साथ, जिससे हमें समझ में आए चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा, टाइम लगे कम से कम और लर्निंग बने फन। तो yes, let's get dive right into it. और सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे इंपोर्ट अपने इंपॉर्टेंट पैकेजेस, जैसे कि हो गया हमारा numpy as np। NumPy के अलावा बोला जाता है कि आप पांडास भी कर लो, वैसे हम यहाँ पे पांडास का ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं नहीं, बट स्टिल हम लोग कर देते हैं पांडास को import pandas as pd, who knows आगे ज़रूरत पड़ जाए तो। देन उसके बाद वैसे जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम कर सकते हैं इंपोर्ट, बट फिर भी उसके बाद हम लोग यहाँ पे अपने डेटा को विजुलाइज करने के लिए यूज़ करेंगे मैटप्लॉटलिब। तो हम मैटप्लॉटलिब भी कर लेते हैं यहाँ पे import matplotlib as plt, right. तो हमने कर दिया अपने सेल को रन, और इसके बाद अब हमें करना है अपना सैंपल डाटा क्रिएट। तो यहाँ पे मैं फटाफट अपना सैंपल डाटा क्रिएट कर लेता हूँ विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं रैंडम नंबर्स जो कि स्कैटर्ड होंगे। np dot random dot rand, okay, 200 चाहिए हमको। देन हम लोग कर लेते हैं इसको np dot round, mean से subtract x minus x mean, x dot mean, हमने कर लिया इसके मीन से सब्ट्रैक्ट, ओके, और कर लेते हैं x को सॉर्ट, ठीक है। तो हमारे पास अपना x डेटा आ चुका है। अब हमें चाहिए y that is label इस केस के अंदर, तो y को भी हम फटाफट बना लेते हैं। Y to show our data in parabolic form, तो मैं एक उसके जैसी इक्वेशन लिख लेता हूँ, np dot random dot normal minus two hundred से टू हंड्रेड तक x size, ठीक है भाई। अब हमने कर दिया अपने x और y को रेडी। लेट्स जस्ट प्लॉट, और प्लॉट करके देते हैं हमारा डेटा जिसको हमने बनाने के लिए इतना कुछ करा है वो दिखने में कैसा है। तो स्कैटर प्लॉट कर लेते हैं हम इसको, x दे दिया, y कोऑर्डिनेट्स के डेटा दे दिए, साइज दे देते हैं हम इसको np dot full.
X size comma three. Okay okay okay, let's go, let's see. ठीक है, तो हमें दिख रहा है यहाँ पे हमारा डेटा जो है वो पैराबॉलिक फॉर्म का आया है, कुछ दिखने में कुछ ऐसा है पैराबोला जैसा, एंड इट लुक्स। सो अब हमें करना क्या इस डेटा पे, अब हमें इस डेटा पे करना है अपने ग्रेडियंट बूस्टिंग को इम्प्लीमेंट फ्रॉम द स्क्रैच। तो उसके लिए हम करने के वाले, उसके लिए हम मदद लेने वाले हैं डिसीजन ट्री का। So let's just go and import decision tree from sklearn, sklearn dot tree, हाँ जी, sklearn डॉट ट्री से हम करेंगे import D E C I S I decision tree. ठीक है, हमने कर लिया अपने डिसीजन ट्री रिग्रेसर को यहाँ से import from sklearn dot metrics. Metrics को भी थोड़ा भाई कर लेते हैं इंपोर्ट, क्योंकि हमें देखना भी तो है कि हमारा काम कैसे कर रहा है model. Accuracy score comma mean square error, okay, तो हमने कर लिया यहाँ से इंपोर्ट। अब हमें करना है कुछ नहीं, अब हम करने वाले हैं अपने कैपिटल एक्स नहीं, हमने स्मॉल एक्स लिया है, ट्रेन एक्स ट्रेन डेटा और X Y, Y train data को हम कर लेते हैं यहाँ पर रेडी। रीशेप कर दिया हमने एक्स डॉट साइज के साथ, एक्स डॉट साइज कॉमा वन, ठीक है। और अब हम कर लेते हैं अपने वाई वाई ट्रेन डेटा को भी, जो कि हमारा होने वाला है वाई, जो कि हमारे पास है पहले से, Y train is equal to Y, okay. तो हमारा डेटा हो गया यहाँ पे रेडी। अब इसके बाद हम करते हैं अपने ट्री रिग्रेशन को चालू, लाइक डिसीजन ट्री रिग्रेसर को हम करते हैं स्टार्ट। तो उसके लिए हमें सबसे पहले उसका एक इंस्टांस कह सकते हैं, ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। Let's say tree reg one is equal to decision tree regressor, maximum depth दे देते हैं हम इसको, मैक्सिमम डेप्थ दे देते हैं टू, मैक्सिमम डेप्थ दे दी इसको हमने। और अब हमने कर लिया अपने ट्री पे फिट डेटा। डेटा हम क्या फिट करने वाले हैं, X train comma Y train. हमने अपने डेटा को कर लिया फिट। अब हम करते हैं इससे predict, P R X Y predict, okay, predict is equal to tree reg one, okay, ref one कर दिया क्या मैंने, ओह my bad, tree reg one dot predict X train, अरे फिर एक्स ट्रेन, ओके। तो हमने अपने ट्रेनिंग डेटा को देके कर लिया predict value. So let's go. So हमने यहाँ पे कर लिया प्रेडिक्ट, बट हम लोग ये कर क्यों रहे हैं, तो इसको याद दिलाने के लिए वापस से चलते हैं एक बार अपने ओपन बोर्ड की तरफ।
और यहाँ पर आते हैं अपने इस डायग्राम के ऊपर। तो जैसा कि मैंने आपको बोला था, हमारे पास होगा हमारा ओरिजिनल डेटा और हम उसको यूज़ करेंगे अपने मॉडल को ट्रेन करने के लिए पहली बारी में। तो अभी जो इस मॉडल ने वैल्यू दी है वो होगी कुछ ऐसी और हमारी ओरिजिनल वैल्यू होगी कुछ ऐसी, राइट। तो इसके बीच में होगा कुछ मीन स्क्वायर एरर या फिर कोई एरर होगा। तो let's just go and see ये वो एरर होता क्या है। Okay, so let's just print mean mean squared error, uh, y predict, y predict comma y train. Okay, तो सी हमारे पास एरर आया जो कि है बहुत ही ज़्यादा, it is one lakh thirty one thousand eight hundred and something, eight hundred thirty one, इतना आया हमारे पास एरर। बट हम अपने, हमें अगर डिस्कस करें ग्रेडियंट बूस्टिंग, तो हमारे ग्रेडियंट बूस्टिंग में हुआ क्या था, हमारे पास जो एरर आता है, ठीक है, हम उस एरर को लाइक अगर इस केस में मैं बात करूँ थोड़ा सा इसको क्लीन करके, तो हमारे पास जो एरर आता है उस एरर का हम करते क्या है, ninety minus eighty five is equal to five. ये जो एरर आए, ये एरर जाएगा हमारे पास as an input for our model, ये ट्रेनिंग के लिए जाएगा इस बार। इस बार जो हमारा डेटा एक्स डेटा जो है वो किसके लिए काम कर रहा है, वो इस एरर के लिए काम कर रहा है। वो प्रिडिक्ट करना चाहते हैं इस एरर वैल्यू को, यानी ये एरर वैल्यू क्या होगी, एज अ लेबल की तरह काम करेगी। सिमिलरली जब हम डिसीजन ट्री को इम्प्लीमेंट करें तो हम लोग जाएंगे यहाँ पर और हम लोग करेंगे क्या, इस एरर को कैलकुलेट। तो we can say Y one error, जो हमारा पहला आइट्रेशन हुआ है, पहली बारी हमने अपने मॉडल को रन करा है, तो उस वक्त जो एरर आया है उसको हम कर लेते हैं सेव। वो एरर होने वाला है Y train minus Y predict के बराबर, और यही एरर हमारे काम आएगा किस चीज़ में, ये एरर काम आएगा हमारे मॉडल को दूसरी बारी ट्रेन करने के लिए, लाइक ग्रेडियंट बूस्टिंग को इम्प्लीमेंट करने के लिए। तो let's just quickly print it, या फिर अभी अभी प्रिंट करना रहने देते हैं, प्रिंट करेंगे हम बाद में, अभी हम डिस्कस करते हैं इसको आगे फर्दर। तो हमारे पास आ गया है वाई वन एरर। अब इस वाई वन एरर को हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, अब इस वाई वन एरर को हम दूसरे डिसीजन ट्री रिग्रेसर में डालेंगे और वहां पर लेबल की जगह जाएगा हमारा ये वाई वन एरर वाली value. So let's go. Okay, so अब हम करेंगे अपने दूसरे ट्री को, लाइक हमने पहले tree regress one, tree reg one हमने करा था, ऑब्जेक्ट बनाया था, इस बार हम बनाएंगे ट्री रेग टू को, जो कि हमारा होने वाला है डिसीजन ट्री। मैक्स डेप्थ इसकी भी होगी क्या, टू, बिल्कुल सेम टू सेम वही रख रहे हैं हम लोग, प्रॉपर्टी वगैरह थ्री मतलब पैरामीटर्स वगैरह, three reg two dot fit. इस बार जब हमें फिट करेंगे तो किस पे करेंगे, हमारा ट्रेनिंग डेटा एक्स डेटा जो होगा वो होगा सेम टू सेम, बट जो हमारी लाइक फीचर डेटा जो होगा वो हमारा सेम टू सेम, बट जो हमारा इस बार लेबल है जो ओरिजिनल था उसकी जगह क्या आएगा एरर, क्योंकि हम अब एरर को प्रिडिक्ट करना चाह रहे हैं। लाइक हम चाहते हैं कि अगर हमारा एरर फाइव है तो हमारा मॉडल कितना देगा value, right. So Y one error, okay. अब कर देते हैं हम इसको सेव करते हैं, लाइक प्रिडिक्ट करते हैं, Y predict two, Y predict two रख सकते हैं, दूसरी बार चल रहा है तो ठीक है टू, इनफैक्ट ऊपर वाले को वन भी कर सकते हैं, नहीं भी करे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें पता है हमने क्या रखे हुए हैं यहाँ पर, नाम क्या रखे हुए, नेमिंग क्या कर रखी है इन सब की, तो ठीक है। थ्री रेग टू प्रिडिक्ट करेंगे हम dot predict predict X train, तो हमने कर दिया अपने इसको प्रिडिक्ट, और इसी के साथ साथ एरर भी कैलकुलेट कर ही लेते हैं, या फिर ठीक है इसको कर लिया हमने प्रिडिक्ट, और जो इस बार प्रिडिक्ट होने के बाद हमारे पास कोई एरर आया होगा, अगर हम इसी की बात करें, मीन स्क्वायर एरर की ही बात करें कि कितना आया एरर, तो control C yes control V कर दिया हमने इसको यहाँ पे पेस्ट, लाइक ऊपर वाली लाइन थी, और यहाँ पे हमने यूज़ करा y predict plus y predict two, ये हमने यूज़ कर लिया y predict one plus y predict two को, जो हमने पहले प्रिडिक्शन करी थी, उसके बाद जो हमने एरर कैलकुलेट करा था, जस्ट लाइक इस ओपन बोर्ड, जिस तरीके से हमने ओपन बोर्ड में डिस्कस करा है अपने एरर को, कि ये था एरर था एक्चुअली कुछ फाइव, जो हमारे केस में आ रहा था one lakh thirty thousand something, हमने इस एरर वैल्यू को दिया था, तो यहाँ पे हमारे मॉडल ने रिटर्न किया थी कोई वैल्यू थ्री पॉइंट टू, ठीक है, जो कि फाइव नहीं थी, बट हाँ ये करके आ रही है। अगर हम इसको ऐड करें अपने ओरिजिनल वैल्यू में, जो हमारे फर्स्ट मॉडल ने रिटर्न करी थी एट्टी फाइव में, ऐड करें थ्री पॉइंट टू को, तब भी हमें कुछ ना कुछ फ़ायदा हो रहा है, लाइक हम नाइन्टी के क्लोज आ रहे हैं, दैट मीन्स हमारा मॉडल और एक्यूरेट हो रहा है, राइट। तो ठीक है, अब हम आ जाते हैं यहाँ पर वापस से अपने कोड के ऊपर। Okay, so we can see कि हमारा एरर यहाँ पे कम हो गया पहले से। अब हमने क्या करना क्या, अब हम इसको तीसरी बार रन करके देखते हैं, जस्ट लाइक हमने अपने एग्जाम्पल में देखा था जब हम स्केच कर रहे थे, जब हम ओपन बोर्ड यूज़ कर रहे थे उस वक्त। तो ठीक है, तो अब मैं करना चाहूँगा यहाँ पे अपने वाई टू एरर को स्टोर, क्योंकि ये मेरे एज अ लेबल की तरह जाएगा वापस से मॉडल के अंदर। ठीक है, वाई टू एरर होने वाला है हमारा equal to Y one error minus y predict two. Okay, तो ये मैंने सेव कर लिया अपना वाई टू एरर को इधर। वेरी गुड। अब हम क्रिएट करते हैं अपना तीसरा tree, reg three is equal to D E C I S I O N decision tree regressor, max depth हम लोग इसमें देंगे कुछ टू की। उसके बाद हम करते हैं अपने ट्री, अपने मतलब इस मॉडल को करते हैं फिट। फिट करेंगे किसके लिए? फिट करेंगे हम अपने ट्रेनिंग डेटा के लिए, डॉट फिट एक्स ट्रेन। ओके, हमने कर लिया फिट। उसके बाद हाँ राइट, जब हम इसको फिट करें तो हमें क्या देना है इसके अंदर? इस बार हमारे पास जो फी वो लेबल वाला कॉलम होता है उसके अंदर जाएगा Y two error. Y two error हमने दिया, हमने कर लिया इसको फिट। और उसके बाद करते हैं इसको प्रिडिक्ट, लाइक ठीक है, प्रिडिक्टेड वैल्यू को हम स्टोर कर लेंगे इस बार वाई प्रिडिक्ट थ्री के अंदर, is equal to three regressor three dot predict X train. Okay let's go. और साथ ही साथ में हम लोग कर लेंगे यहाँ पे अपने मीन को चेक कर लेते हैं कितना एरर कितना आ रहा है। ओके, मैं यहाँ पे ऐड करना तो भूल ही गया, मुझे क्या करना होगा यहाँ पे add y predict two plus y predict three. तो मैंने यहाँ पे अपने ऐड कर लिए जो जो हमने वैल्यू को करा था प्रिडिक्ट। और क्या लगता है अब होगा क्या, जब हम इसका एरर निकालेंगे तो होगा क्या? हमारा ओरिजिनल एरर था वन लाख थर्टी थाउजेंड के ऊपर, एक लाख तीस हज़ार से भी ज़्यादा एरर आ रहा था। अगर अब सेकंड टाइम जब हमने उसके बाद वापस अपने लाइक ग्रेडियंट बूस्टिंग को हमने अप्लाई करा, दूसरी बार हमने जब एरर को लेके एरर को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करी, उसके बाद कोई वैल्यू आई हमारे पास, उस वैल्यू को हमने अपने ओरिजिनल प्रिडिक्टेड वैल्यू में ऐड करा, तो हमें दिखा कि लाइक हाँ इट इज़ विजुअल कि भाई वन थर्टी वन में लाइक जब एरर था, सॉरी जब हमारे पास प्रिडिक्टेड वैल्यू थी उसमें हमने अपने एरर वाले वैल्यू को ऐड करा तो वो हमारी टोटल एरर को कम कर रहा है और हमारे एक्यूरेसी को बढ़ा रहा है, राइट। तो इस बार क्या होगा, इस बार आइडियली और कम आना चाहिए। तो लेट्स सी, सी आपके सामने है वन लाख थर्टी थाउजेंड था पहली बारी एरर, उसके बाद seventy nine thousand, almost eighty thousand error, और इस बार ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी फोर थाउजेंड आया। तो यही काम होता है। सो, हाँ यार, अब आपको ये तो पता चलेगा कि ग्रेडियंट बूस्टिंग हमारे एरर्स को कर रहा है कम और हमारे मॉडल को बना रहा है और भी ज़्यादा एक्यूरेट। अब हम करते क्या है, अब हम लोग विजुअलाइज करते हैं इन एरर्स को कि एक्चुअली में हो क्या रहा है हमारे डेटा के साथ, लाइक जो लाइन होगी इसके लिए, जो ग्रेडियंट बूस्टिंग काम कर रहा है वो एक्चुअली हो क्या रहा है। तो let's just use the power of visualisation और हम इसको करते हैं प्लॉट अपने ग्राफ पर। तो सबसे पहले मैं इसके लिए कुछ सब प्लॉट्स बना लूँगा। लेट्स से.
हम्म, ठीक है, सब प्लॉट बना लेता हूँ। पी एल टी वन, तीन सब प्लॉट रख लेते हैं। P L T one is equal to P L T dot sub plot, sub plot two comma two comma one, या फिर नहीं सब प्लॉट भी क्यों बना रहे हैं हम, डायरेक्ट प्लॉट कर लेते हैं ना इनको। तो ठीक है, P L T dot scatter, P L T dot scatter x comma y comma size is equal to N P dot ones के अंदर एक्स साइज, एक्स साइज आ गया और इसको हमने कर लिया free. ओके, अब हम कर लेंगे इसको <clears throat> P L T dot plot, P L T dot plot. Like हमने अभी अपने डेटा पॉइंट्स होते हैं उनको स्कैटर प्लॉट करके यूज़ करा है। अब हम लोग देखेंगे कि जो हमारा प्रिडिक्शन है वो कैसा है उस पॉइंट्स के ऊपर। तो ठीक है, हमने कर दिया एक्स ट्रेन, इसको दिया X train, yes comma Y predict, जो हमारा पहला प्रिडिक्शन था, राइट। और इसको और ब्यूटीफाई करने के लिए काम करते हैं, इसको कोई कलर देते हैं। तो आपको पता है कलर देने के लिए क्या कर सकते हो, या तो आप colour is equal to R लिख सकते हो या फिर ऐसे भी कर सकते हो। तो देखते हैं ये होता कैसे है। P L T dot show, let's see. Okay, so now see, जो हमारा डेटा था वो कैसा था, हमारा डेटा था पैराबॉलिक, पैराबॉलिक टाइप का डेटा हमारा था यहाँ पर। तो हमारा आइडियली जो हमारा प्रेडिक्टेड लाइन होनी चाहिए थी या फिर जो प्रेडिक्शन होनी चाहिए वो होनी कैसी चाहिए थी, वो होनी चाहिए थी कुछ इस तरीके से जिससे कि वो भी एक पैराबोला बना रही हो। वो होनी चाहिए थी कुछ इस तरीके से कि ऐसे आ रही है नीचे और ऐसे करके जा रही है ऊपर, राइट। अगर हम देखें या फिर और डिस्कस करें इसको तो हमारी लाइन कुछ ऐसी हो सकती थी, क्योंकि हम यहाँ पे ट्रीज वगैरह की हेल्प कर रहे हैं तो मे बी कुछ ऐसी होती, लाइक हल्की हल्की ऊपर नीचे करके जा रही होती, बट ऑन एंड ऑल वो हमारे डेटा की शेप लाइक पैराबॉलिक शेप का ही होता है। बट यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पे तो भैया सब कुछ बदल ही गया, यहाँ पे तो एकदम से इन्होंने ये कर दिया, कभी बना दिया। तो दैट मीन्स क्या, दैट मीन्स हमारे पास ट्रीज ज़्यादा है नहीं, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि हमारा जो एरर है, एरर बहुत ज़्यादा है। अगर मुझे यहाँ पे कोई वैल्यू प्रिडिक्ट कर रही है तो ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि यार ये सही नहीं है, ये एरर देगा ही देगा। दैट्स वाई हमारे पास एक लाख तीस हज़ार आया था वहाँ पे जब हमने मीन्स का एरर कैलकुलेट किया था, राइट। तो हम चेक करते हैं जब ये दोबारा से होता तो क्या होता, scatter x comma y comma s is equal to np dot ones into x size into three. Okay, हमने स्कैटर, हमने सारे पॉइंट्स को प्लॉट कर लिया। अब हम लोग प्लॉट करने वाले हैं अपने सेकंड आइटरेशन पे। रिमेंबर सेकंड आइटरेशन पे क्या होना चाहिए, सेकंड आइटरेशन पे हमारा एरर आया था कम, दैट मीन्स इससे तो बेटर ही हमारी प्लॉटिंग होगी, राइट। ठीक है भाई, एक्स ट्रेन हमारा ट्रेनिंग डेटा तो सेम था, वाई प्रेडिक्ट Y predict plus Y predict two. जो हमारा एरर प्रिडिक्शन हुआ था, लाइक हमने जो उसको करेक्ट करने के लिए करा था, वो भी इसमें हो जाएगा ऐड, राइट। अब हम कर लेते इसको P L T dot show. Now see फर्क दिख रहा है, राइट, फर्क हमें दिख रहा है। इसको कलर और कर लेते हैं यार, कलर कर लेते हैं रेड, जिससे कि हमें सेम पता चल जाए। सी कैसे हमारा पहले वाले में बना था टब जैसा, दूसरी बारी में थोड़ा सा एक्यूरेसी आई है, एरर थोड़ा सा ठीक हुआ। अगर मैं इसको वापस से करूँ, लाइक तीसरी बार जब हमने थर्ड आइट्रेशन करी थी, तो थर्ड आइट्रेशन के लिए क्या होने वाला है, थर्ड आइट्रेशन के लिए भी ये सब सेम रहेगा, बट मेन जो चेंज आने वाला है, मेन चेंज है यहाँ पर एक जो हमारा तीसरा प्रिडिक्टेड वैल्यू था वो और ऐड हो जाएगा, y predict three. Look at this now, just look at this, look at this. भाई जमीन आसमान का फर्क है दोनों में, जमीन आसमान का फर्क भी नहीं है। इसका देखो, इसका शेप कैसा बना है, ऑलमोस्ट टब जैसा बना है शेप। इसका शेप कैसे बना है, नीचे वाले का, नीचे वाले का शेप बना है, एक मिनट ओपन बोर्ड सेट हूँ। नीचे वाले का शेप कैसा बना है, नीचे वाले का शेप बना है लाइक सेकंड आइटरेशन का, सेकंड आइटरेशन का शेप कुछ ऐसा बना है कि हाँ भाई कोशिश कर रही है कि यार पैराबॉलिक टाइप का आ जाए, बट हो नहीं रहा, क्योंकि ऑफ कोर्स हमने अपने ग्रेडियंट बूस्टिंग को अच्छे से अभी करा नहीं, सिर्फ दो ही बार रन करा है ना। तीसरी बार रन करने पे, सिर्फ तीसरी बार रन करने पे ही हमारा जो वो शेप जैसे दिख ही रहा है यहाँ पर कैसे आ गया, ऑलमोस्ट कह सकते हैं ऑलमोस्ट पैराबॉलिक फॉर्म में आ गया। ऑफ कोर्स यहाँ पे जो एरर होगा ये होगा कम, और वहाँ पे एरर जो था यहाँ पे एरर था काफ़ी ज़्यादा। नाउ इमेजिन अगर यही चीज़ सौ बार हो जाए, डेढ़ सौ बार हो जाए, दो सौ बार हो जाए, भाई साहब मज़े आ जाएंगे कसम से। और हम अब यही करने वाले हैं भाई, हम लोग करें तो यही वाले हैं कि हाँ ठीक है अभी तीन बार कर रहा, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार बार, बट एक कैच है इसमें भाई, डिटरमाइन कौन करेगा कि बेस्ट लाइन लाने के लिए हमें कितनी बार करना है। इसके लिए हमें करना क्या होगा, अगर हमने इसके ऊपर दे दिया कि भाई ठीक है तुम्हारी मर्जी जितना करना है करो, भाई ये तो करते ही जाएगा, करते ही जाएगा, करते ही जाएगा, लाइक बार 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 ये एरर्स निकालेगा, कोई एरर वैल्यू आएगी उसको वापस उसमें मॉडल के अंदर डालेगा, देन प्रिडिक्ट करेगा कोई एरर, देन कोई वैल्यू आएगी, एक्यूरेट करता जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा कैच है, वो कैच ये है कि ये मॉडल या फिर जब हम करते हैं इसको लाइक ग्रेडियंट बूस्टिंग जब हम अप्लाई कर रहे होते हैं, इस पर हमेशा हमेशा ऐसा नहीं है कि सिर्फ मिनिमम वैल्यू आई, ऐसा कोई पॉइंट आएगा जिसपे जो एरर वैल्यू होगी मिनिमम, उसके बाद वो फिर से ग्रेजुअली इंक्रीज करना चालू कर देगा। मैं क्या बोलना चाहता हूँ, लेट मी जस्ट ड्रॉ और मैं आपको बता दूँ कि मैं बोलना क्या चाहता हूँ। अगर हम वाइट बोर्ड पे जाए, now look at this, let's say हमारे पास ये कोई ग्राफ है, ठीक है, और हमारा जो एरर है, या फिर ये कह सकते हैं एन एस्टिमेटर्स, लाइक कितने, कितनी बार हमें करना है। जो हमारा एन एस्टिमेटर है, ये एक एन एस्टिमेटर एक हमारा वो है हाइपर पैरामीटर जो कि हमें देना पड़ता है, ठीक है। तो जो हमारा एन एस्टिमेटर है हमें उसको कितना सेट रखना है, तो ये कौन बताएगा हमें। लेट से हमें उसको कुछ सेट नहीं करा तो होगा क्या, वो कुछ कम हो रही है वैल्यू, उसके बाद कोई ऐसा आ जाएगा पॉइंट जहाँ पे हाँ वैल्यू बहुत कम है, उसके बाद वो वापस से बढ़ना चालू हो जाएगा। और ये हमें चाहिए नहीं कि भाई जब हमारे पास मिल गया, ठीक है, मिनिमम वैल्यू मिल गई, या फिर एक ऐसी वैल्यू मिल गई एक एन एस्टिमेटर की कि हाँ भाई इतनी बार बना लो तुम, ठीक है, इतनी ट्रीज बना लो, या फिर हाँ इतने ट्रीज बना लो और हमारा भाई काम हो गया, हमें एरर मिल गया काम, हमारी एक्यूरेसी होगी मैक्सिमम जितनी हो सकती थी, उसका एक काम करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्यों हम इतना और एक्स्ट्रा करके, या फिर जितना भी हमारा एक्स्ट्रा हो उतना एक्स्ट्रा करके अपने दो प्रीसियस सीन्स ख़राब करें, टाइम और क्या एक्यूरेसी। भाई एक्यूरेसी भी तो ख़राब ही हो रही है इससे, जितना हम बढ़ाते जा रहे हैं इसको उतनी ज़्यादा हमारी एक्यूरेसी भी तो डाउन हो रही है, हमारे एरर्स जो है हमारे दुश्मन वो भी तो बढ़ते जा रहे हैं, तो ये चीज़ तो हमें चाहिए नहीं, राइट। तो यही होता है, इसको करने के लिए अब कर क्या सकते हैं हम लोग, बहुत सिंपल तरीका है इसका भी, बट उसके पहले हम डिसाइड कर लेते हैं इसको। अच्छा हाँ, एक चीज़ इसको लेकर ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है इसके लिए, लाइक लेट्स से अगर मैं ग्राफ थोड़ा और अच्छा बना सकूँ तो ग्राफ को थोड़ा और ब्यूटीफाई कर लेते हैं हम अपने ग्राफ को। ब्लैक कलर ले लेता हूँ, ब्लैक कलर मुझे अच्छा लगता है ग्राफ बनाने में, ब्लैक कलर, बिकॉज थोड़ी क्लीनलीनेस आती है उससे, थोड़ा और अच्छा दिखता है अपना ग्राफ। तो सी लेट से अगर मेरा ग्राफ कुछ ऐसा होता है इसका, ठीक है, तो मैं डिसाइड कहाँ करूँगा कि मुझे रुकना कहाँ है। मैं डिसाइड करूँगा कि भाई मुझे वहाँ रुकना है जहाँ पे मेरी वैल्यू जो है वो है मिनिमम। और ये जो तरीका है ना रोकने का, इसको यहाँ पे रोकने का, जो हमारा ग्रेडियंट बूस्टिंग चल रही है वो यहाँ पे रोकने का जो तरीका है, जो टर्मिनोलॉजी है, उसको कहते हैं अर्ली स्टॉपिंग। अर्ली स्टॉपिंग। और ये जो अर्ली स्टॉपिंग टॉपिक है, अगर आप इसके पहले लीनियर रिग्रेशन या फिर और कोई चीज़ें पढ़ के आ रहे हो, अगर आपने ग्रेडियंट डिसेंट के बारे में पढ़ा है तो उसमें भी क्या होता था, उसमें हम अर्ली स्टॉपिंग करते थे। कैसे, उस पर भी कोई लर्निंग रेट या फिर स्टेप्स अगर मैं कह दूँ सिंपल वे में, तो step by step, step by step, step by step चलते थे, तब तक जाते थे जब तक मिनिमम हो जाए। अगर अगला मैक्सिमम अगला बढ़ रहा है दैट मीन्स ये हमारा क्या होगा, मिनिमम होगा, ग्लोबल मिनिमम, लोकल मिनिमम, ये सारी चीज़ उसके अंदर कवर करी थी। तो ठीक है, अब हमें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, अर्ली स्टॉपिंग की ज़रूरत पड़ेगी। अब ग्रेडियंट बूस्टिंग में हम अर्ली स्टॉपिंग करते हैं, हम उसको लेके भी थोड़ा सा कर लेते हैं यहाँ पर डिस्कशन। तो यार जैसा कि मैंने बताया, अर्ली स्टॉपिंग हमारी मदद करता है एक ऐसा पॉइंट या फिर एक ऐसा एन एस्टिमेटर वैल्यू निकालने में, या फिर कोई एक ऐसा बेसिकली नंबर ऑफ ट्रीज हमें बताने में जिसपे हमारी एरर होती है सबसे ज़्यादा कम और हमारी एक्यूरेसी होती है सबसे ज़्यादा ज़्यादा। नाउ अगर हमारे पास लेट से यहाँ पे हमने ट्यूटोरियल के लिए तो हमने सिर्फ कितने तीन तीन यूज़ किया था, लाइक एन एस्टिमेटर तीन कह सकते हैं इसमें। हमने तीन बार ट्री के बारे में यहाँ पे देखा था, राइट, तीन ट्रीज को देखा था। बट क्या होगा कि अगर मेरे पास यही ज़रूरत पड़ जाए तीस की, जब रियल डेटा में जब डेटा काफ़ी ज़्यादा होता है तीस की ज़रूरत पड़े, तीन सौ की ज़रूरत पड़े, तीन हज़ार की ज़रूरत पड़े, अरे भैया तीन लाख तक जाना पड़ जाए, तो मैनुअली करते रहोगे क्या पूरा पूरा? नहीं, इसके लिए हमारी हेल्प होती है बहुत ही प्यारे हमारे दोस्त से जिनका नाम है एस के लर्न, जो कि पूरे टाइम पूरे मशीन लर्निंग में हम लोगों का साथ देने वाले हैं। एस के लर्न भाई साहब ये करते क्या है, इनके पास है pre defined library, like pre made library, जो कि ओपन सोर्स और बाकी कम्युनिटी मेंबर्स इन लोगों ने काफ़ी हेल्प करी इन सबको बनाने में। और इनके पास है एक ऐसा पैकेज जिसका नाम है gradient, gradient boosting regressor, regressor. इनके पास है ये लाइब्रेरी। सिमिलरली फॉर क्लासिफिकेशन इनके पास ये सारी लाइब्रेरी, इसको यूज़ करके हम इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ग्रेडियंट बूस्टिंग भी पढ़ेंगे और साथ ही साथ में हम जो टॉपिक जिसके बारे में मैं इतनी बार बोल चुका हूँ वो भी पढ़ेंगे, जिसका नाम है early stopping. If you guys want to tune in about early stopping and implementation of gradient boosting regressor using, using sklearn, तो do check out our next video on this playlist. इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में which is implementation of gradient boosting using sklearn में डिस्कस करने वाले in depth. Thank you so much.